हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका Pathshala Rishikesh के यूट्यूब चैनल पर। आज जो हम एमसीक्यू सीरीज आपके लिए लेकर के आए हैं वो हिस्ट्री से है और मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। जैसा कि आप देख रहे हैं कि अठारह सौ सत्तावन की जो क्रांति है उससे रिलेटेड जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू हैं या जो प्रीवियस ईयर बेस्ड एमसीक्यू हैं उनको हम इस वीडियो लेक्चर में डिस्कस करेंगे। ये जो आपके एग्जाम है एसएससी एमटीएस हवलदार का, उत्तर प्रदेश पुलिस लेखपाल का या uttarakhand_police और पटवारी का, जिस एग्जाम में भी जीएस का पार्ट आता है उसमें हम कवर कर रहे हैं हिस्ट्री को और हिस्ट्री से रिलेटेड एमसीक्यू को। टॉपिक वाइज एमसीक्यू करेंगे, साथ में जो डिटेल, जो एक ऐसी इंफॉर्मेशन है जो आपका कॉन्सेप्ट बिल्डअप करेगी वो भी मैं आपको साथ में देता हुआ चलेंगे। आप क्या करें कि आप जब क्वेश्चन पढ़ें तो कोशिश करें कि आप आंसर कर पाएं। अगर आपको लग रहा हो कि मैं स्लो कर रहा हूं तो आप इसे टू एक्स पे लगाइए और साथ में क्वेश्चंस करिए ताकि प्रैक्टिस ज्यादा हो पाए। सारे क्वेश्चंस आपको इसी तरीके से मिलेंगे और ये प्रीवियस ईयर बेस्ड है, यानी कि एसएससी की तैयारी, उत्तर प्रदेश पुलिस, लेखपाल या ऐसे किसी एग्जाम्स की तैयारी जो जीएस के लिए है वो यहां से एमसीक्यू से आपकी हो जाएगी। तो शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन के साथ, और क्वेश्चन को हमेशा आराम से पढ़ें जैसे एग्जाम में आ रहा है इस तरीके से सोच करके, और आप करने की कोशिश करें ताकि आपका पढ़ा हुआ आपको लगेगा कि आप क्वेश्चन कर पा रहे हैं। पहला क्वेश्चन मैं आपके लिए पढ़ता हूं। अंग्रेजी भारतीय सेना में चर्बी वाले कारतूसों से चलने वाली एनफील्ड राइफल कब शामिल की गई? ये क्वेश्चन है, चार ऑप्शन आपके सामने, दिसंबर अठारह सौ छप्पन, नवंबर अठारह सौ छप्पन, जनवरी अठारह सौ सत्तावन, सत्तावन या फरवरी अठारह सौ सत्तावन। आप सभी जानते हैं कि जो रिवोल्ट हुआ वो 1857 की क्रांति, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, भारत अंग्रेजों का जब गुलाम रहा 1857 में उपनिवेशवाद यहां पर पूरा जो उपनिवेश उपनिवेशीकरण उन्होंने भारत का किया, उसमें भारत के जो सामाजिक आर्थिक पक्ष थे साथ साथ थे धार्मिक पक्ष, यानी कि धार्मिक भावनाओं के साथ छेड़छाड़ का जो मामला था उसकी वजह से एक बड़े आंदोलन ने उसका रूप लिया और वो हमारे सामने आया 1857 के तहत। इसमें एक नाम आप मोस्ट इंपॉर्टेंट जानते होंगे कि मंगल पांडे जी। कौन? मंगल पांडे, जिनका फोटो भी आपने शुरू में देखा था। इन्होंने इस रिवोल्ट की शुरुआत की उनतीस मार्च को, उनतीस मार्च को 1857 में गोली चला करके इन्होंने अपने अंग्रेज अधिकारी की हत्या कर दी। क्यों हत्या करी? क्योंकि एक छोटी सी बात थी, कहा गया था कि चर्बी वाले जो कारतूस हैं अब वो भारतीय सेना में, जो अंग्रेजी भारतीय सेना है उसको चर्बी लगे कारतूसों को खोलना होगा, और वो जो गन थी वो थी एनफील्ड राइफल। एनफील्ड राइफल। भारतीयों ने अलग-अलग कारणों से विद्रोह किए, नवाबों ने विद्रोह किए, राजाओं ने विद्रोह किए, लेकिन जो सेना, क्योंकि इसको भारत का पहला सैन्य विद्रोह कहा जाता है क्योंकि इसकी शुरुआत सेना ने उठाई। तो देखो दिसंबर अठारह सौ छप्पन में एनफील्ड राइफल शामिल की गई। जैसे जैसे ये बात पता चली, उनतीस मार्च अठारह सौ सत्तावन को मंगल पांडे ने, और इसके बाद मई 10 तारीख अठारह सौ सत्तावन को अन्य आर्मी ने भी बगावत स्टार्ट कर दी, विद्रोह स्टार्ट कर दिया मेरे भाई। यहां तक बात समझ आई क्या तुम्हें? अब अगला क्वेश्चन देखो, भारत के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम का मुख्य तात्कालिक कारण। देखो तात्कालिक का मतलब है उसी समय पर तुरंत किया गया जो कारण था वो क्या था। चार ऑप्शन है। इस तरह के क्वेश्चन रटे नहीं, समझे जाते हैं और यहीं पर तुम्हें ये मैं समझा रहा हूं। समझ आई? हम बात कर रहे हैं क्या, भारत के प्रथम स्वतंत्रता संग्राम यानी कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की। ध्यान से समझना, तात्कालिक कारण बोला, क्या लॉर्ड डलहौजी की हड़प नीति थी? बिल्कुल, लॉर्ड डलहौजी की हड़प नीति इसका एक कारण थी, लेकिन तात्कालिक नहीं थी। अंग्रेजों का धर्म में हस्तक्षेप का संदेह, सैनिक असंतोष, भारत का आर्थिक शोषण। मैं अगर एक बात कहूं, ये चारों कारण, चारों कारण हैं, लेकिन तात्कालिक क्या है? तात्कालिक है अंग्रेजों का धर्म में हस्तक्षेप करना। आप कहोगे कि सारे कारण कैसे हैं वो भी बता दो, तो देखो लॉर्ड डलहौजी की जो हड़प नीति थी, जो हड़प नीति थी जिसके तहत, जिसके तहत उन्होंने क्या किया, उन्होंने सतारा को, उन्होंने तंजौर को, उन्होंने मैसूर को, समझ रहे हो आप मेरी बात, इनको मिला लिया। इन्होंने आरोप लगाया, इस नीति में यह था, कहा गया जो अंग्रेजों से संरक्षण प्राप्त करके जो राज्य बने हैं उन राज्यों को उत्तराधिकारी गोद लेने का कोई अधिकार नहीं होगा। अगर उनका उत्तराधिकारी नहीं है, अगर उनका उत्तराधिकारी नहीं है, अगर उनका उत्तराधिकारी नहीं है तो क्या हो जाएगा? तो दो चीजें हो जाएंगी भाई। अंग्रेज जो गवर्नमेंट है, सरकार है, वो क्या ले लेगी, उनका राज्य ले लेगी। मेरी बात आ रही है समझ में आपको? धर्म के बारे में मैंने बता ही दिया कि चर्बी लगे कारतूसों की जो अफवाह थी और जो सच भी साबित हो रही थी, उसी के तहत तात्कालिक कारण बना और विद्रोह अपने चरम पर पहुंचा। शुरुआत उसकी वजह से हुई भाई। और सैनिक असंतोष था, भारतीयों को निम्न वर्ग में, निम्न क्लास में ही पार्टिसिपेट किया जाता था या उनको रखा जाता था छोटे तबके पर। बड़े अधिकारी बनने का मतलब सूबेदार से ऊपर जाने का भारतीयों को अधिकार नहीं था। आर्थिक शोषण हो रहा था, आर्थिक शोषण हो रहा था तो इसके बारे में ये समझ लो कि देखो उस समय पर स्थायी बंदोबस्त, समझ रहे हैं, स्थायी बंदोबस्त कॉर्नवालिस ने चलाया, ठीक है मेरी बात समझना, स्थायी बंदोबस्त चलाया। महलवाड़ी व्यवस्था, महालवाड़ी व्यवस्था, ठीक है, महालवाड़ी, रैयतवाड़ी व्यवस्था, रैयतवाड़ी व्यवस्था और इजारेदारी व्यवस्था। ये आप सबको बोरिंग लग रहे होंगे, लेकिन एग्जाम में आते हैं ये क्वेश्चन दोस्त, एग्जाम में आते हैं। अगर अठारह सौ सत्तावन तुमने पढ़ा है तो ये क्वेश्चन करके दिखाओ, मैं चैलेंज करता हूं तुम्हारी आंखें खुली रह जाएंगी कि तुमसे ये क्वेश्चन अभी तो नहीं होंगे, कम से कम ये वीडियो देखने के बाद हो सकते हैं, लेकिन फिलहाल तो नहीं होंगे भाई। अब देखो Pathshala Rishikesh, अगर आप ऋषिकेश के आसपास रहते हैं तो ऑफलाइन बैचेस हमारे स्टार्ट हो गए इन सभी एग्जाम्स के लिए, आप हमारे ऑफलाइन बैचेस पर एडमिशन ले सकते हैं। शुरुआत करते हैं, अगला क्वेश्चन देखो, मंगल पांडे जी का नाम आया है। मंगल पांडे जी ने कहा था मारो फिरंगी को, है ना, ये याद रखो, मारो किसको? फिरंगी को। ये किसने कहा था? मंगल पांडे जी ने कहा। ये कहां इनकी जो घटना हुई मंगल पांडे की, जो उनतीस मार्च की बात मैंने कही, कहां पर हुई? ये हुई बैरकपुर में। बैरकपुर में हुई दोस्त। मंगल पांडे कहां से संबंधित थे? ये क्वेश्चन आता है। चौंतीसवीं चौंतीसवीं Bengal Bengal native infantry, native infantry, infantry मतलब तो समझते होंगे, इन्फेंट्री समझ रहे हो। बंगाल चौंतीसवीं नेटिव इन्फेंट्री से संबंधित थे और ये क्या कर रहे थे भैया? ये सैनिक थे, समझ रहे हो आप मेरी बात को, ठीक है। इन्होंने ही इन्होंने ही सबसे पहले मना किया कि चर्बी लगे कारतूसों को हम नहीं खोलेंगे और उन्होंने गोली चलवा दी। तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है। आगे चलो, अगला क्वेश्चन पढ़ो और ध्यान से समझो। 1857 के विद्रोह के दौरान बहादुर शाह ने किसे साहब ए आलम बहादुर का खिताब दिया था? बहादुर शाह कौन? देखो, मुगल बादशाह। और जब मैं लिख रहा हूं मुगल बादशाह तो क्या तुम कह सकते हो कि हाँ सर ये मुगल बादशाह है? कौन सा वाला? अंतिम मुगल बादशाह बहादुर शाह जफर, बहादुर शाह जफर सेकंड, ये है अंतिम बादशाह। कई बार ये सवाल आया है 1857 1857 के REVOLT के समय, विद्रोह के समय मुगल बादशाह कौन थे या अंतिम मुगल बादशाह कौन थे? इन्होंने एक व्यक्ति को साहब ए आलम बहादुर का खिताब दिया मेरे भाई। किसको दिया? चार ऑप्शन, अजीमुल्ला, विरजिस कादिर, हसन खान, बख्त खान। तो ध्यान से समझना, बख्त खान जो ऑप्शन है, ठीक है, जो बख्त खान ऑप्शन है इसे सही कर लेते हैं। बख्त खान जो ऑप्शन है, बख्त खान ये जो थे, ये जो थे सैनिक, ये जो थे सैनिक, आप समझो सैनिक सेनापति थे। सैनिक क्या थे? सेनापति थे। आ रही है मेरी बात समझ में? किसके? बहादुर शाह जफर के। सारे सैनिक इकट्ठे हुए, चारों तरफ से पहुंच गए दिल्ली। दिल्ली किसके पास? बहादुर शाह जफर के पास पहुंचे। बहादुर शाह जफर को अपना आंदोलन का नेता घोषित किया और बोला क्या आप हमारे नेता हैं। अब बहादुर शाह जफर क्या बूढ़ा आदमी, बुजुर्ग आदमी, वो कहां से लड़ पाता? तो उसने क्या करा, बख्त खान को, हालांकि उसने अपने पुत्र मिर्जा को भी, मिर्जा को भी सैनिक सेनापति बनाया था, लेकिन वास्तविक सैनिक था बख्त खान। और बख्त खान की बात बता दूं, ईस्ट इंडिया कंपनी से, ईस्ट इंडिया कंपनी से सूबेदार पोस्ट पर वहां का सैनिक भी रहा था, लेकिन इसने विद्रोह कर दिया, क्योंकि सैनिक विद्रोह है भाई, सेना नहीं चाहते कि अब उनके धर्म के साथ छेड़छाड़ हो, तो बख्त खान बना सैनिक सेनापति और बहादुर शाह ने इसे साहब ए आलम बहादुर का खिताब दिया। तो दो तरह से क्वेश्चन कई बार आते हैं। बहादुर शाह, बहादुर शाह का सैनिक सेनापति कौन था दोस्त? क्या नाम याद रखोगे? बख्त खान याद रखोगे। देखो जो तुम्हारा एग्जाम है उत्तर प्रदेश पुलिस का, उत्तराखंड का, एसएससी एमटीएस का, सब फोड़ दोगे अगर तुम पढ़ रहे हो, सिलेबस खत्म कर रहे हो और तुम्हारे सिलेबस का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि यहां भारतीयों ने खूब डट करके मुकाबला किया और पहला पहला स्वतंत्रता आंदोलन ये हुआ। आगे देखिए, अठारह सौ सत्तावन के स्वाधीनता संग्राम का प्रतीक था। भाई कोई ना कोई सिंबल होता है किसी चीज का आज की डेट में कि कोई सिंबल दिया जाए। उस समय पर यह सिंबल क्या था? तो देखो जनता जूझ रही थी समानता के साथ और रोटी के साथ, तो कमल और रोटी 1857 के REVOLT के क्या थे? प्रतीक थे मेरे भाई। आगे देखो, ध्यान से समझना, ये क्वेश्चन तुम्हारे लिए है और सबसे पहले अच्छा क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन में तुक्का लगाया जाए तो लगा दो। 1857 के संग्राम के निम्नलिखित केंद्रों में से सबसे पहले अंग्रेजों ने किसे पुनः अधिकृत किया? चार ऑप्शन पढ़ो, झांसी, दिल्ली, मेरठ, कानपुर। अब बात समझना, जब सत्तावन में भाई संग्राम हो रहा है, चारों तरफ उपद्रव मचा हुआ है, क्रांतिकारी आ रहे हैं जा रहे हैं, अवध से, लखनऊ से, झांसी से, बिहार से, पटना से, राजस्थान से, सब जगह इधर उधर के अंग्रेजों को मार भगाएंगे, पीट देंगे इनको बुरी तरह से। उसी समय पर जब अंग्रेजों ने दोबारे, क्योंकि देखो अंग्रेजों के पास हथियार तो भाई इनसे तो ज्यादा ही थे, अंग्रेजों ने जब दोबारे जिस केंद्र को, जिस क्षेत्र को दोबारे प्राप्त कर लिया, दोबारे अधिकृत कर लिया, वो कौन सा था? सवाल ये पूछा गया है। आ रही है बात इतनी समझ में? अगर आ रही है तो दिल्ली, क्या कह दो, दिल्ली आंसर दे दो। आ रही है बात समझ में? देखो कितना प्यारे एमसीक्यू है, अठारह सौ सत्तावन, यहीं से तुम्हारा क्लियर हो जाएगा। 1857 का REVOLT मंगल पांडे से शुरू होकर के बहादुर शाह जफर तक, बख्त खान तक हम पहुंचे। नाम जब भी अठारह सौ सत्तावन का REVOLT का नाम लिया जाता है, आंदोलन का नाम लिया जाता है, तो बच्चा बच्चा जानता है महारानी लक्ष्मीबाई। अब मेरी बात समझना, रानी लक्ष्मीबाई का बचपन का, या यूं कहूं कि पूरा नाम बता दो, ठीक है। कई लोग कहते हैं बचपन का नाम बताओ, तो बचपन का नाम तो मनु, ठीक है। अब पूरा नाम बता दो, सोचो, अगर तुम्हें याद नहीं आ रहा है तो एग्जाम में ये पूछा जाता है, फिर ना कहना कि हमने तुम्हें ये नहीं बताया। तो बोला महारानी लक्ष्मीबाई का जन्म स्थल ही कहाँ है, इसका जन्म स्थान बताना है। तो जिन्हें नहीं याद आया उन्हें मैं बता दूं कि इनका नाम है मनुकर्णिका। क्या नाम है? मनुकर्णिका। मूवी भी देखी होगी ऐसा मुझे लग रहा है, तो ध्यान देना। देखो इनका जन्म कहाँ हुआ था? इनका जन्म हुआ था वाराणसी में 1835 में मेरे भाई। 1835 में इनका जन्म हुआ था। कहां हुआ था? वाराणसी में। किसके जन्म की मैं बात कर रहा हूं? महारानी लक्ष्मीबाई की। याद रहेगा, ध्यान रखोगे, वाराणसी में। अब अगला क्वेश्चन भी इनसे रिलेटेड है तो मैं डिटेल वहां पर दूंगा, अभी थोड़ा सा रोक रहा हूं, आगे चलो। अगला क्वेश्चन देखो, अठारह सौ सत्तावन के बरेली विद्रोह का नेता कौन था? बरेली विद्रोह का, देखो मेरी बात समझना, हर जगह का नेतृत्व किसी ना किसी ने किया होगा। जैसे अठारह सौ सत्तावन का जब REVOLT हुआ तो दिल्ली एक, अवध एक मेरे भाई, ठीक है, कानपुर, कानपुर बिहार, कानपुर बिहार मेरे भाई, लखनऊ, इन सब जगह क्या है, कोई ना कोई तो लीडर रहे होंगे ना जिन्होंने क्या, दिल्ली में तो बहादुर शाह तुमने पढ़ लिया, अवध में कोई, कानपुर में कोई, बिहार में, लखनऊ में, तो ये बताता जाऊंगा। वीडियो देखो, वीडियो लेक्चर को पूरा करो और रट्टा मार लो, रट्टा मार लो। 1857 भाई एक क्वेश्चन बाहर नहीं जाना चाहिए अगर एग्जाम में आ जाए तो, समझ रहे हो, इजी आता है। चलो आ जाओ। बरेली में कौन थे ये पूछा गया है, क्या खान बहादुर थे, मौलवी अहमद शाह थे, कुंवर सिंह से, विरजिस कादरी थे, कौन थे? तो खान बहादुर जो थे, खान बहादुर जो थे वो बरेली का विद्रोह संभाल रहे थे। और बरेली कहाँ है?
बरेली रामगंगा नदी के किनारे है बरेली, झुमका गिरा रे कहां? बरेली में, तो खान बहादुर याद रखोगे। अगला क्वेश्चन लक्ष्मीबाई से है, समाधि। आप सभी जानते हैं क्या क्वेश्चन है, महारानी लक्ष्मीबाई की समाधि कहां थी? मेरी बात ध्यान से समझना। रानी लक्ष्मीबाई जब लड़ी तो आपको सबको मालूम हुआ कि अपने बच्चे को अपनी गोद में, अपनी पीठ पे लपेट करके वो लड़ रही थी। इसका मतलब क्या था, उनके पति नहीं थे, यानी कि उनके पति, उनका वो विधवा हो गई थी। तो क्या उनके पति का नाम क्या रहा होगा? तो ये भी याद रखो, गंगाधर राव। गंगाधर राव क्या था? लक्ष्मीबाई के पति का नाम था। और इनका मणिकर्णिका तो मैंने बता ही दिया है, ध्यान रखना है। 1857 में इनका जब ये युद्ध में शहीद हो गई, तो जब ये शहीद हुई तो इनका जो समाधि है वो है ग्वालियर में। और ग्वालियर कहाँ है? एमपी में मेरे भाई। और मैंने तुम्हें बताया है जन्म, वो कहाँ बताया है? वो बताया है वाराणसी में, वो बताया है वाराणसी में, याद रहेगा। चीजें क्लियर हो जाएंगी तुम्हें अगर तुम ये वीडियो देख रहे हो। आराम से देखो, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह, आज की बात तुम्हें पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। एक एक चीज हम क्लियर करेंगे, एक एक चीज को समझेंगे इस वीडियो लेक्चर में। आगे देखो, वह महिला जिन्होंने अवध में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किया था, कहां पे? अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व कहां? अवध। तो एक महिला का नाम तो तुमने सुना, महारानी लक्ष्मीबाई। अब हम दूसरी महिला के पास जा रहे हैं, ध्यान देना, अवध। अवध वो जगह है जहां से सबसे ज्यादा सैनिक, लगभग लगभग पिचहत्तर हजार सैनिकों ने, पिचहत्तर हजार सैनिकों ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में किया था पार्टिसिपेट। तो यहां पर जो महिला थी वो कौन थी? बेगम हजरत महल। बेगम हजरत महल ने अवध में, अवध में क्रांति का नेतृत्व किया था मेरे भाई। अवध में क्रांति का नेतृत्व किया था। क्या याद रख लोगे? अवध कहाँ है? अवध, अवध प्यारा प्यारा बच्चा जानते हैं, सारे जानते हैं कि अवध कहाँ है, उत्तर प्रदेश में, यूपी में है। अगला क्वेश्चन देखो, 1857 के संघर्ष में भाग लेने वाले सिपाहियों की सर्वाधिक संख्या थी। तो जैसा क्वेश्चन है बस वैसा ही इसका आंसर भी हो जाएगा। अभी तुमको बताया, याद रख लो, रट लो, छपने वाला क्वेश्चन ये होने वाला है। अवध 1857 में सीधा सीधा क्वेश्चन आएगा। अवध से लगभग, देखो संख्या नहीं पूछी जाती है, लेकिन सबसे ज्यादा सैनिक, लगभग पिचहत्तर हजार सैनिक कहां से थे? कहां से थे बोलो? अवध से थे, अवध से थे। बोलना पड़ेगा तब तुम्हें याद होगा, ये बात ध्यान रखो, करके ही चीजें होती हैं। आ जाओ नाना साहब। नाना साहब का कमांडर इन चीफ कौन था? बस नाना साहब आया है तो तुम्हें अपने नाना को याद नहीं करना है। यहां पर दूसरे नाना साहब हैं मराठा, ठीक है, मराठा साम्राज्य के नाना साहब हैं और इनका जो नाम है वो था धोंदू पंत। क्या नाम था? धोंदू पंत, ये है असली नाम। कई बार पूछा जाता है धोंदू पंत का दूसरा नाम क्या था, या नाना साहब का दूसरा नाम क्या था, या नाना साहब का वास्तविक नाम क्या था। तो क्या याद रख लोगे? धोंदू पंत याद रख लोगे। एक तो ये हो गए। अब मैंने बोला मराठा के हैं तो कमांडर इन चीफ कौन थे? तो ध्यान देना, इनके कमांडर इन चीफ थे तात्या टोपे। कौन थे? तात्या टोपे। और तात्या टोपे का भी नाम है दूसरा, प्यार से जानते हैं इनको लोग रामचंद्र, रामचंद्र पांडुरंग। क्या जानते हैं?
रामचंद्र पांडुरंग के नाम से किसको जानते हैं? तात्या टोपे को जानते हैं मेरे भाई, तात्या टोपे को जानते हैं रामचंद्र पांडुरंग के नाम से। धोंदू पंत, धोंदू पंत के नाम से नाना साहब को जानते हैं। तो दोनों बातें याद रख लो, इन्होंने, इन्होंने कानपुर से, इन्होंने कानपुर से युद्ध को संभाला था, या कानपुर से, कानपुर से जो था इन्होंने विद्रोह को संभाला था। बोला जाए अठारह सौ सत्तावन का जो विद्रोह है, जो REVOLT है कानपुर में, उसका नेतृत्व किसने किया? तो तात्या टोपे ने किया। क्या ये बात आप समझ पाओगे? आगे देखो, अजीमुल्ला खां सलाहकार थे। किसके सलाहकार थे? देखो ये बातें जो है ना, जो ये क्वेश्चन है ये ऐसे नहीं आता है, प्रीवियस ईयर बेस्ड एकदम यूपीएससी टाइप ये क्वेश्चन है, सीधा तुम्हारे एग्जाम में आएगा, नहीं बता पाओगे। नाना साहब के, नाना साहब के एडवाइजर थे अजीमुल्ला। तो नाना साहब का नाम धोंदू पंत, तात्या टोपे उनके सैनिक कमांडर थे, उनका नाम रामचंद्र पांडुरंग, और यहां पर आया अजीमुल्ला खां, तो नाना साहब के एडवाइजर थे मेरे भाई। अगला क्वेश्चन देखो, कुंवर सिंह अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के एक प्रमुख नायक थे। क्या नाम लिया? कुंवर सिंह। क्या नाम लिया? कुंवर सिंह। वह निम्नलिखित में से किससे संबंध थे, किससे रिलेट थे, मतलब कौन सी जगह से उन्होंने विद्रोह को संभाला? तो प्यारे बच्चों, मध्य प्रदेश, बिहार, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, ये सब देखा होगा और तुम्हारा दिमाग थोड़ा सा चकराएगा। बिहार कहो या बिहार को कह दो जगदीशपुर, क्या कह दो? जगदीशपुर। और कुंवर सिंह जी को क्या कहा जाता था? कुंवर सिंह जी का भी एक प्यारा नाम था, जैसे तुम्हारा भी लालू, गोलू, मोलू, ये सब नाम होते हैं, तो यहां भी तुम्हारा नाम था कुंवर सिंह। के बाद अगर देखा जाए मेरे भाई तो इनको बिहार का सिंह भी कहा जाता है, बिहार का सिंह भी कहा जाता है। याद रहेगा क्या? याद रहेगा कुंवर सिंह। हम बात कर रहे हैं कुंवर सिंह की। बिहार, बिहार के जगदीशपुर में इन्होंने क्या किया? विद्रोह का नेतृत्व किया। आगे चलो, अब आया कुछ अच्छी चीज। 1857 के विद्रोह को किस उर्दू कवि ने देखा था? किस उर्दू कवि ने देखा था? चार ऑप्शन है प्यारे भाई, चार ऑप्शन है मेरे भाई, प्यारे भाई, है ना। अब इस चार ऑप्शन को ध्यान से समझना। उर्दू कवि, आपने देखा होगा कई लोग अलग-अलग प्रकार की शायरियां करने लगते हैं, अपनी बनाई हुई चाय में डुबोने वाली शायरियां करने लगते हैं। उन शायरों को वो कहते हैं कि अरे ये तो गालिब साहब ने लिखा है, तो ऐसा नहीं है, गालिब साहब ने ही इस आंदोलन को देखा था, लेकिन वो ऐसे गंदे गंदे शायर तो कम से कम नहीं बनाते होंगे जो उनके नाम से आप लोगों के सामने परोस दिए जाते हैं। तो गालिब, मिर्जा गालिब ने, मिर्जा गालिब ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को लाइव देखा था, ऐसा समझो। आगे आओ क्वेश्चन पे, 1857 के स्वतंत्रता संग्राम में किस राजवंश ने अंग्रेजों की सर्वाधिक सहायता की? देखो सहायता तो इन सबने करी, अगर मैं कह दूं सर्वाधिक किसने करी वो भी मैं बता के जा रहा हूं, मेरी बात दोबारा से समझना। देखो अंग्रेज कभी ना जीतते भारत में, अठारह सौ सत्तावन में ही खत्म हो जाते, बोरिया बिस्तरा बांध ही दिया था उनका। लेकिन होता क्या है, एक तो जमींदार, साहूकार या यूं कहूं उच्च वर्ग के लोग जो उनसे फायदा ले पा रहे थे, जो उनसे पैसा कमा पा रहे थे, जिनसे उनको लाभ हो रहा था। नवाब लोगों को भी जो उनकी प्रोटेक्शन से अपना काम चला रहे थे, क्या चल रहा था, अंग्रेजों का साथ दिया उन्होंने 1857 में। उन्होंने सारे रिवोल्टों की खबरें जो थी वो उनके सामने आकर के खड़े हो गए और अंग्रेजों को सारी सहायता मुहैया करवाई। ग्वालियर के जो सिंधिया थे, इन्होंने सबसे ज्यादा मदद अंग्रेजों को उस समय पर पहुंचाई थी मेरे भाई। बाद में जब समय बदला, वक्त बदला, जज्बात बदले, ये सब भी बदल गए। अंग्रेजों को फिर भागने में मजबूर होना पड़ा और वो सैंतालीस तक जाके हुए, लेकिन एक लंबी लड़ाई के बाद, एक लंबी लड़ाई के बाद। लेकिन 1857 का जो रिवॉल्ट था वो भैया ग्वालियर के सिंधिया, ठीक है, अंग्रेजों की सर्वाधिक मदद उन्होंने की। अगले क्वेश्चन पे आओ, निम्नलिखित वर्गों में से किसने 1857 के विद्रोह में भाग नहीं लिया? देखो ये चार ऑप्शन है, लेकिन इनमें से दो आंसर है, ये भी मैं आपको बता दूं। ये ध्यान से समझना कि जब अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हो रहा था, सब पार्टिसिपेट कर रहे थे, तो किसने पार्टिसिपेट नहीं किया? तो जो मैंने बोला, देखो उस समय पर शोषण हो रहा था मजदूर का और किसानी करने वाले व्यक्ति का, बाकी साहूकार आनंद ले रहे थे जीवन का, जमींदार आनंद ले रहे थे, ठीक है, साहूकार, क्योंकि शोषण केवल दो वर्ग का हो रहा था। तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में एक तो वो लोग जो नवाब लोग थे उन्होंने भाई अंग्रेजों का साथ दिया, दूसरे साहूकार, जमींदार और पढ़े लिखे लोग। जो पढ़ा लिखा समाज था, जो पढ़ा लिखा जो समाज था, पढ़ा लिखा जो समाज था, उसने क्या किया, उस पढ़े लिखे समाज ने, उस पढ़े लिखे समाज ने क्या किया कि तटस्थता बना करके रखी कि ना हम अंग्रेजों की तरफ है, ना हम रिवोल्ट की तरफ है, हम शांत रहेंगे। तो वो भी विद्रोह को थोड़ा सा कमजोरी मिली और विद्रोह फिर पूरी तरीके से सफल नहीं हो पाया। लेकिन एक बहुत ही बढ़िया विद्रोह था जिसके बाद, जिसके बाद भारत में चीजें बदली, क्राउन का शासन आया, कंपनी को बदला गया भैया, उस पर अलग अलग नियम कायदे कानून आए और थोड़ा तो राहत मिली। उसके बाद भारतीयों को भी सीखने को बहुत सारी चीजें मिली। आ जाओ, ये है नेता और ये है उनकी जगहें जहां पर उन्होंने पार्टिसिपेट किया, नेतृत्व किया। तो विद्रोही और विद्रोह की जगह, स्थान, ये मैच करने हैं। बख्त खां की बात करूं तो दिल्ली ही कह दो, कुंवर सिंह की बात करूं आरा तो बिहार कह दो, मौलवी अहमदुल्ला अवध कह दो। हालांकि ये जो नाम है ये फैजाबाद के साथ ज्यादा सटीक बैठता है। फैजाबाद, फैजाबाद किसका पुराना नाम है तो ध्यान दो, अयोध्या का पुराना नाम क्या है? फैजाबाद। इसका अयोध्या का पुराना नाम क्या है? फैजाबाद। नाना साहब धोंडू पंत जी हमारे कानपुर, कानपुर में ये बैठे थे, कानपुर से नेतृत्व चला रहे थे, ध्यान देने वाली बात। अगला क्वेश्चन समझेंगे मगर प्यार से। आपको मालूम भारत, पहले क्वेश्चन पढ़ लो, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था? चार ऑप्शन आपके सामने है, आप सभी ने इसका आंसर तो कर ही लिया होगा। देखो भारत का जो सफर है वो गवर्नर से शुरू हुआ। गवर्नर कहां का? तो कहेंगे बंगाल का। तो एक नाम आया, बोलोगे क्या, बताओगे? रॉबर्ट क्लाइव आया सर, रॉबर्ट क्लाइव आया दोस्त, रॉबर्ट क्लाइव आया। फिर गवर्नर से चीजें हो गई गवर्नर जनरल। बोलोगे कहां का, तो बताओगे बंगाल का। बोलोगे क्या नाम, फिर से कहोगे वॉरेन, वॉरेन हेस्टिंग्स। क्या इतनी बात समझ आ रही है? ठीक है। इसके बाद भारत का गवर्नर जनरल, इसके बाद भारत का गवर्नर जनरल कौन? विलियम बेंटिक। यहां पर मैं पहले पहले नाम ले रहा हूं दोस्त, पहले पहले नाम, ठीक है। अब जब भारत के गवर्नर जनरल की बात आई तो 1857 में जब रिवॉल्ट हुआ तो उस समय पर गवर्नर जनरल कौन था, यह सवाल आता है बार बार, तो आज तुम याद कर लोगे, ध्यान देना। देखो क्या हो रही है, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हो रही है मेरे भाई। क्या हो रही है? क्रांति। तो क्रांति हो रही है किसके टाइम पे? कैनिंग के टाइम पे। का से क्रांति, का से कैनिंग, बड़े प्यार से समझ करके याद कर लो। का से क्रांति, का से कैनिंग, प्यार से कहोगे तो का का तुम्हें याद हो जाएगा, बचपन में ऐसे ही पढ़ा जाता था, है ना। आ से आम, आ से अंगूर, यही तो दोबारा से तुम्हारा बचपन का प्यार वापस लाएंगे। ध्यान से पढ़ो, का से क्रांति, का से कैनिंग। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय कौन थे? तो कैनिंग भाई साहब गवर्नर जनरल थे। आगे आ जाओ, अठारह सौ सत्तावन विद्रोह के समय बैरकपुर में कौन ब्रिटिश कमांडिंग ऑफिसर था? अगर तुमने बैरकपुर पढ़ा तो तुम्हें मारो फिरंगी को याद होना चाहिए, और ये नारा दिया था मंगल पांडे जी ने। तो मंगल पांडे जी ने जब ये नारा दिया था तो उस समय पर कौन थे ब्रिटिश कमांडिंग ऑफिसर वहां पर? तो वो थे हेरसे। कौन थे? हेरसे थे। सीधा सीधा याद कर लो, हेरसे भाई साहब मंगल पांडे जब बैरकपुर में हंगामा कर रहे थे, क्रांति कर रहे थे, तो वो थे। यही बात लिखी है, चौंतीसवीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री के सिपाही नाम मंगल पांडे के विद्रोह के समय बैरकपुर में lieutenant general sir John Bennett Hersey, पूरा नाम सर जॉन बेनेट हेरसे, तो एक नाम याद रख लो, John Bennett Hersey commanding officer थे। उम्मीद है यहां तक आपको चीजें समझ आई होंगी। भाई अठारह सौ सत्तावन का एक एक क्वेश्चन कंप्लीट करवा रहा हूं मैं, हिस्ट्री का ऐसा कोई टॉपिक नहीं होगा जो बढ़िया से कवर ना हो जाए। फिर से समझो, तुम्हार, तुम लोक सेवा आयोग की तैयारी कर लो, स्टेट की तैयारी कर लो, किसी चीज की तैयारी कर लो, भाई मैं जीएस हिस्ट्री का तुम्हारा ऐसा कवर करवा दूंगा, छूटेगा नहीं कुछ। बस थोड़ा टाइम दो, मौका दो, तुम्हें वीडियो अच्छी लगे, एनर्जेटिक लगे, तुम्हें ऐसा लगे कि तुम पढ़ रहे थे, तुम जागे हुए थे, तो बस कमेंट सेक्शन में लिख देने का जो भी अच्छा लगे। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री कौन था? ब्रिटिश प्रधानमंत्री, देखो ये सवाल कई बार आते हैं समाज में कि जब एक घटना हो रही थी तो वहां पर कौन बैठा था, कौन खड़ा था, कौन सो रहा था, कौन जाग रहा था, ये बात आप ध्यान रखो। जैसे इससे पहले एक सवाल हमने किया कि भैया क्रांति के समय गवर्नर जनरल कौन था मेरे भाई, तो आपने कर लिया, वेरी गुड। अब आया विद्रोह के समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री कौन था? कौन? ब्रिटिश प्रधानमंत्री कौन था मेरे भाई? तो ब्रिटिश प्रधानमंत्री कौन था? तो देखो ब्रिटिश प्रधानमंत्री थे पामस्टन। पामस्टन। एटली कहां पर थे? तो देखो एटली जो थे वो थे भारत की स्वतंत्रता के समय, ठीक है, स्वतंत्रता के समय थे। चर्चिल, चर्चिल थे सेकेंड वर्ल्ड वॉर के समय, चर्चिल थे सेकेंड वर्ल्ड वॉर के समय, ठीक है। पामस्टन जो थे वो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय क्या थे? ब्रिटिश के प्रधानमंत्री। अब हम ब्रिटेन का क्यों पढ़ रहे हैं भाई? उन्हीं के लोग तो यहां आकर के शासन चला रहे हैं, उन्हीं की वजह से तो क्रांति हुई है, तो याद कर लो, लिख लो, ठीक है। इतना समझ आया, याद करना है ये सब, ये ध्यान से देखो। अब आ जाओ आधुनिक इतिहासकार जिसने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को स्वतंत्रता की पहली लड़ाई कहा था, फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस, है ना, ये कहा था किसने? 1857 के विद्रोह को कहा था। किसने कहा था? तो देखो विनायक दामोदर सावरकर अगर आप जानते हो तो बस इन्होंने ही कहा था। 1904 में, 1904 में इन्होंने अभिनव भारत नाम से एक संस्था बनाई थी, अभिनव भारत नाम से एक संस्था बनाई थी मेरे भाई, अभिनव भारत नाम से 1904 में। क्या नाम ले रहा हूं मैं? वीडी सावरकर। और एक क्वेश्चन आता है, पहली लड़ाई कहा था, पहली लड़ाई किसको, यहां से बनता है क्वेश्चन। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को पहली लड़ाई निम्नलिखित में से किस इतिहासकार ने कहा था, किस इतिहासकार ने कहा था? ये अगर आप समझ गए तो ये कहा था वीडी सावरकर, विनायक दामोदर सावरकर। खूब चर्चा में रहते हैं, खूब न्यूज में रहते हैं, डिबेट में भी आपको ये नाम सुनने को मिल जाएगा। आगे आ जाओ, अब देखो निम्नलिखित में से कौन सा आयोग अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दमन के बाद भारतीय फौज के नव संगठन से संबंधित है? बात समझना, देखो जब हम इसे सैनिक विद्रोह कहते हैं, हम इसे स्पॉय म्यूटनी कहते हैं, सैनिक विद्रोह, सैनिक विद्रोह या स्पॉय म्यूटनी कहते हैं किसे? अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को। बात बिल्कुल सही है। तो सैनिक विद्रोह है तो देखो अंग्रेज यूरोपियन डर गए इसके बाद, उन्हें लगा कि हमें आगे भविष्य के लिए फिर से सैनिक को यानी कि आर्मी डिफेंस के लिए हमें रिफॉर्म करने के लिए एक आयोग का गठन एस्टेब्लिशमेंट करना चाहिए। किया उन्होंने, उन्होंने बनाया पील कमीशन, उन्होंने बनाया पील आयोग, और जो पील आयोग बना इसकी रिकमेंडेशन के हिसाब से हमने रेशो डिसाइड किया पांच रेशो एक, मतलब पांच कौन, पांच भारतीय और उस पर एक अंग्रेज अधिकारी, यूरोपियन अधिकारी। तो बस ये जो रेशो था इसको और कम किया गया। जैसे जाट जो सेना थी, जो सैनिक सेना थी, वो उनके काफी वफादार रही थी, गोरखा जो सेना थी वो उनके काफी वफादार रही थी, तो इनका रेशो बढ़ाया गया। जो सैनिकों ने विद्रोह किया था उनका रेशो कम किया गया। ये था अठारह सौ सत्तावन का एक कंप्लीट वीडियो लेक्चर। 1857 के रिवॉल्ट के सारे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन मैंने आपको करवा दिए हैं। उम्मीद करता हूं पूरे होंगे। आपको अगर ये वीडियो पसंद आई हो तो सब्सक्राइब जरूर करें चैनल को। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, और आप हमें फेसबुक, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। Thank you very much.